Good morning, welcome to my another vlog. तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए व्लॉग में। और आप सोच रहे होंगे सुबह सुबह हमने ये हैंकी क्यों बांध लिया है, क्योंकि हम सुबह सुबह कर रहे हैं डस्टिंग वाला काम। तो गेहूं, जो नया गेहूं है वो हमारे आ चुका है। तो पुराना जो गेहूं है वो हम ड्रम से निकालेंगे, नया गेहूं ड्रम में डालेंगे, स्टोर करेंगे। तो जो पुराना गेहूं है वो थोड़ा सा ख़राब हो चुका है, तो उसकी हम साफ़ सफाई करेंगे अच्छी तरह से पानी से, फिर हम उसे आटा बनाएंगे। तो जहाँ पर गेहूं की साफ़ सफाई करके पानी से हमने जहाँ पर धूप में रखना है वहाँ पर भी हमें साफ़ सफाई करनी पड़ेगी पानी से, और जहाँ पर हम गेहूं की साफ़ सफाई करके इसे धूप में रखेंगे। तो पुराना गेहूं धोने की आप सोच रहे हैं कि ज़रूरत क्यों है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ ज़रूरत क्यों क्यों है, क्या हुआ हमारे साथ कि हमें उसे पानी से धोना पड़ा। नहीं तो ऐसे ही सीधा हम आटा निकाल लेते हैं, लेकिन वो आपको दिखाता हूँ, आपको पता चल जाएगा देखकर। तो पानी से अच्छी तरह से गेहूं की साफ़ सफाई करेंगे। तो अब मैं आपको ड्रम खोलकर दिखाता हूँ कि हमें साफ़ सफाई की ज़रूरत क्यों है इसकी। ये देखिए क्या हाल हो गया है गेहूं का, ये तो बीच में ही आटा बन गया, क्योंकि इसको छोटे छोटे कीट लग चुके हैं जो कि गेहूं को खाते हैं। पता नहीं, हमने तो साफ़ सफाई काफ़ी अच्छी तरह से ड्रम की साफ़ सफाई की थी, धूप लगाई थी, नया गेहूं डाला था, लेकिन फिर भी देखिए ये क्या हो गया गेहूं का। और ये देखिए छोटे छोटे कीट हैं जो गेहूं को खाते हैं, और गेहूं हमारा थोड़ा सा ख़राब हो चुका है। तो हमने कोई इसको दवाई वगैरह लगा कर नहीं रखा था गेहूं को, तो ऐसे ही रख दिया। नहीं तो कुछ लोग इसमें दवाई जो छोटी छोटी गोलियां लगाते हैं इसमें। तो ये देखिए ये ऐसे कीट हैं जो गेहूं को खाते हैं और गेहूं को ख़राब कर देते हैं, इसलिए हमें साफ़ सफाई की ज़रूरत पड़ी है। ये देखिए कितने हैं। तो अभी हम देखते हैं ड्रम में कितने से दाने रह गए। तो अभी है, लेकिन कम ही है, ज़्यादा नहीं है। तो अभी गेहूं थोड़ा रहता है अभी ड्रम में। तो भाई अब देखते हैं कितना गेहूं रह गया। तो ये लो भाई, ये लास्ट है हमारा। तो इसको हम हाथ से अभी ऐसे टेढ़ा करेंगे, तो ये देखिए नीचे से अपने आप गेहूं निकल रहा है। तो ये लास्ट है। इसके बाद हम ड्रम को बाहर निकाल कर ड्रम की साफ़ सफाई करेंगे और धूप में रख देंगे पानी से इसे अच्छी तरह से साफ़ सफाई करके। और ये भाई लास्ट है हमारा गेहूं का। तो हमने इसे टेढ़ा किया, अपने आप ही निकल रहा है बाहर गेहूं। ये देखिए।
यहाँ से तो यहाँ से हम सारा गेहूँ बाहर ले गए और हमारी हेल्प कौन करा रहा है गेहूँ को धोने के लिए, क्योंकि पहले तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ। तो मैंने मॉम को बताया कि ये हो गया। तो फिर भी कहते हैं ना, बुज़ुर्ग का, जो बुज़ुर्गों का एक्सपीरियंस है वो हमें नहीं हो सकता, चाहे हम कितना भी पढ़ लिख लें। उन्होंने बताया कि तुम बस लेकर आओ, मैं तुम्हें बताती हूँ कैसे इन्हें साफ़ करते हैं। तो ड्रम हमने बाहर निकाल लिया, अभी हमारी साफ़ सफाई का काम चल रहा है। तो लगता है इस बार हमने आटा कम ही खाया है। काफ़ी गेहूँ अभी तो पुराना ही गेहूँ काफ़ी हमारे पास पड़ा है, मैंने देखा नहीं है और नया भी ले लिया। इसमें से हम नए में से अब दो बोरी जो है वो वापस करेंगे। तो अच्छी तरह से साफ़ सफाई हो रही है और बहुत ही भाई गंदगी निकल रही है गेहूँ से जब हम धो रहे हैं। तो ये देखिए, तो सारी गेहूँ की सफाई हो चुकी है, अच्छी तरह से पानी से धो लिया है और अभी हमें लग चुका है इसमें डेढ़ से दो घंटे लग गए। तो अभी भूख से बुरा हाल हो रहा है, सुबह का खाना नहीं खाया तो अभी हम खाना खाएँगे। तो खाने में है करेला और करेले के साथ है दही रहते वाला, तो हम खाना खाएँगे। तो भाई अगर कोई समझता है कि मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ तो ऐसी बात नहीं है, जी मुझे आज ही पता चला है। तो मैं गेहूँ की साफ़ सफाई कर रहा था, तो गेहूँ की जब साफ़ सफाई कर रहा तो काफ़ी छोटे छोटे कीट जो हैं वो पानी के ऊपर आ रहे थे, बहुत ज़्यादा कीट थे। तो अभी भी ये देखिए कीट अभी भी ज़िंदा है, कुछ कीट ये देखिए जैसे ये, तो अभी भी कुछ कीट इसके अंदर दानों के अंदर अभी हैं। तो जब हम इसका आटा बनाएंगे तो भाई गेहूं के साथ साथ वो कीट भी पिसेंगे, तो फिर जब रोटी खाएंगे तो वो कीट हमारे अंदर जाएंगे। तो इसलिए भाई अगर बोलना कि भाई मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ, ऐसी बात नहीं है। जाने अनजाने बहुत सारे हम कीट खा लेते हैं। ये देखिए कीट अभी कुछ यहाँ पर मर मर चुके हैं, लेकिन अभी तरह अभी पूरी तरह से साफ़ सफाई नहीं, चाहे पानी से जितनी भी साफ़ सफाई हमने कर ली है, लेकिन इन दानों में अभी भी कीट हो सकते हैं। और अभी हम इससे आटा बनाएंगे, रोटी खाएंगे और आटे के साथ साथ इन कीटों को भी खाएंगे। तो भाई मैं नहीं कह सकता कि मैं वेजिटेरियन बंदा हूँ। तो अभी दो तीन दिन हमें और मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि इसे धूप लगानी पड़ेगी और जब शाम होगी तो इसे इकट्ठा करना पड़ेगा। तो दो तीन दिन अच्छी धूप लग जाए, क्योंकि मौसम भी थोड़ा ख़राब ही रहता है, तो धूप लग जाएगी। उसके बाद ये गेहूँ हमारा बिल्कुल साफ़ सफाई हो चुकी है, तो इसे हम आटा बना लेंगे जितना हमें ज़रूरत होगी, तो बाकी को हम बोरी में डालकर स्टोर कर लेंगे। तभी हमें दो तीन दिन ऐसे ही धूप लगानी पड़ेगी रोज़। तो आप सोच रहे होंगे कि व्लॉग हमेशा जब भी व्लॉग बनता है तो अर्जुन व्लॉग में आता है, जे स्कूल नहीं जाता तो इसके स्कूल में, दिल्ली पब्लिक स्कूल में एक तो छुट्टी बहुत होती है, लेकिन छुट्टी भी है और इसको फीवर भी है। तो ये देखिए चुप करके बैठा है, आज कुछ काम भी नहीं किया।
तो अब हम अपने पशुओं के लिए जो सरसों की खली है हमारे खुद घर की बनाई हुई, इससे हम बाल्टी में डाल के इसमें पानी डालेंगे और अच्छी तरह से भिगो देंगे। इससे क्या होगा, जब शाम को अच्छी तरह से जो पानी में भीग जाएगी तो पशुओं ने जो चारा छोड़ा होगा उसके ऊपर हम वो पानी, सरसों की खली और पानी जो हमारा होगा वो डाल देंगे और जो पशुओं ने चारा छोड़ा हुआ होगा वो अच्छी तरह से खा लेंगे। तो इसका फ़ायदा हमें ये होगा। तो अब हम जाएंगे अपनी हवेली की तरफ, क्योंकि सुबह का पशुओं की ओर देखा ही नहीं है। तो अब हम जाएंगे और देखेंगे कि हमारे पशु क्या कर रहे हैं। अरे वो तो बैठे हैं, कितनी आराम से बैठे हैं। सुबह हमने साफ़ सफाई कर दी थी, चारा वगैरह डाल दिया था, अभी आराम कर रहे हैं। तो अभी मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा चारा और डाल दूँ, क्योंकि कम डाला था, तभी चारा काटना पड़ेगा थोड़ा सा। तो देखता हूँ अभी क्या करना है, लेकिन अभी आराम कर रहे हैं, क्यों इनको तंग नहीं करेंगे हम अभी। थोड़ा लो, ये तो खड़ी होगी देखकर। तभी चलो भाई आए हैं हवेली में तो चारा डाल ही देते हैं थोड़ा सा। तो भाई टाइम हो चला है चारा काटने का। अभी हम चारा काटेंगे और पशुओं को डालेंगे, उसके बाद हम जाएंगे फलों वाले खेत में और देखेंगे कौन से फल वहाँ पर लगे हुए हैं। तो भाई घर के जो पास खेत है वहाँ पर देखिए रीपर चल रहा है, तूड़ी बन रही है। और इन दिनों तो भाई डस्ट बहुत ही ज़्यादा उड़ती है। अभी एक हफ्ते तक ये चलेगा काम, और एक सप्ताह के बाद ये तूड़ी बनने का काम जो है वो तकरीबन सारा काम जो है वो समाप्त हो जाएगा। तो इन दिनों भाई अभी डस्ट बहुत रहती है। तो आज का भाई हमारा हवेली का काम जो है, पशुओं को चारा डालना, दूध निकालना, सारा काम हो चुका है। तो अभी हम जाएंगे अपने फलों वाले खेत में, जो कि बिल्कुल हवेली के पास ही है। तो हमारे जो पौधे हैं काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो रही है उनकी। और ये एवाकाडो का पौधा है, पिछले साल तो भाई बहुत ही इसका बुरे, बुरी हालत हो गई थी, ग्रोथ नहीं हो रही थी, लेकिन ये देखिए नई नई टहनियाँ अभी निकल रही हैं। तो अभी मैं जिस पौधे की बात कर रहा हूँ, दो पौधे एक जैसे हैं। तो मुझे खुद पता नहीं चल रहा था कि वो कौन सा पौधा है, क्योंकि अलूचा और जो आलू बुखारा होता है उनके पौधे एक जैसे होते हैं, उनके पत्ते भी एक जैसे होते हैं और पौधा भी बिल्कुल एक जैसा होता है। पहचान करनी बहुत मुश्किल होती है कि कौन सा अलूचे का है और कौन सा आलू बुखारे का है। तो ये देखिए भाई साहब, यहाँ पर फल लगे हैं, तभी फल बड़ा होगा फिर पता चलेगा कि ये कौन सा फल है, अलूचा है या आलू बुखारा है।
तो अभी जब ये फल पकेगा फिर पता चलेगा ये अलूचे का पौधा है जहाँ आलू बुखारे हैं। तो ये फल तो बहुत अच्छा लगा है, लेकिन मैं अभी दूसरा भी आपको पौधा दिखाता हूँ। इनके पत्ते देखिए, दोनों के पत्ते एक जैसे। तो एक बार इसके पत्ते देख लीजिए, फिर मैं आपको दूसरे के पत्ते दिखाता हूँ। तो एक पौधा ये है, इन दोनों के पत्ते एक जैसे हैं दिखने में, कोई पहचान नहीं इनकी। इन दोनों में कोई अंतर नहीं है, एक जैसा पौधा, एक जैसे पत्ते। तो इस पौधे का सबको पता है भाई, मन खुश हो जाता है, इतना फल लगा हुआ है इस बार। और ये देखिए मधुमक्खी फूल के ऊपर रस चूस रही है। तो भाई इस पर इतना फल आया ना, मैंने जब इसे लगाया था तो पौधा छोटा था, छोटे जितने भी एक दो फल लगे थे मैंने तोड़ दिए क्योंकि हाइट रुक जाती है। लेकिन अभी इतनी इसकी हाइट हो गई है कि ये इस पर हम फल ले सकते हैं। और ये देखिए फल देखिए कितना ज़्यादा फल आया है। और इसको मैंने कोई ज़्यादा खाद वगैरह नहीं डाली, इसको मैंने सिर्फ केचुए की खाद और गोबर की खाद डाली है। और उसका कमाल देखिए, फल देखिए। और इसके बाद हमारा जो ये भी पौधा है, तो पौधा हमारा भाई वो हो गया अमरूद का, और एक ये है। और दोनों तीन पौधे हैं हमारे पास अमरूद के, तीनों की अलग अलग वैरायटी है। है तो अमरूद ही, लेकिन अमरूद में बहुत सारी वैरायटी होती हैं। तो इस पर भी फल देखिए, काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग हुई है इस बार इस पर भी। और इसके बाद एक तीसरा है, अभी फल आएगा तो फिर पता चलेगा कौन सा बढ़िया पौधा है। तो इसकी हाइट तो थोड़ी छोटी है, सिर्फ एक ही टहनी है नीचे से ऊपर गया, लेकिन इस पर भी फल देखिए, फल आया हुआ है। और भी बहुत सारे पौधे हैं, अगर एक एक पौधे की मैं वीडियो बनाऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो इस पर हमने जहाँ पर नेपियर का जो घास लगाया था तो अच्छी ग्रोथ हो रही है। और ये देखिए, नहीं नहीं ऊपर से जो ग्रोथ इसकी निकलनी शुरू हो चुकी है। तो जो मैंने ऑनलाइन मंगाया था। और ये रहा भाई सेब का पौधा, फल तो कोई नहीं आया लेकिन हाइट काफ़ी बढ़ रही है इसकी, जब फल आएगा फिर देखेंगे। तो एक पौधा और दिखा देता हूँ, ये देखिए आम का पौधा है। और ये मुझे बहुत ही प्यारा लगता है क्योंकि इसकी ग्रोथ देखिए, चारों तरफ टहनियाँ हैं और बहुत ही अच्छी इसकी, इस पर फल तो नहीं आया लेकिन इसकी जो ग्रोथ है ना वो अच्छी है। अगर पौधे की जो हाइट है और ग्रोथ है अच्छी होगी तो फल भी उस पर अच्छा आएगा। और दूसरे पौधे पर देखिए हाइट तो नहीं इतनी निकली लेकिन उस पर फल आया है। आम लगे हैं छोटे छोटे, बड़े होंगे फिर पता चलेगा ये कौन से आम हैं। तो जितना भी हमने काम करना था काम कर लिया, अब हम फ्री हो चुके हैं, नहाएंगे और फिर थोड़ी सी रेस्ट करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते रहना। मिलते हैं फिर नए ब्लॉग में।